हाल ही में राष्ट्रीय जनता दल द्वारा हमारी पार्टी और एनडीए के बीच भ्रम फैलाने की कई कोशिशें की गई हैं। ये कोशिशें केवल हमारे गठबंधन को कमजोर करने और अपनी डूबती हुई नैया अपने राजनीतिक स्वार्थों को साधने के लिए की जा रही हैं। रामविलास पासवान जी की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, समर्पित हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
जी नमस्कार, मैं अरुण भारती, लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का एक जिम्मेदार सदस्य और जनता का प्रतिनिधि हूं। आज आपसे कुछ महत्वपूर्ण बातें साझा करना चाहता हूं। हाल ही में राष्ट्रीय जनता दल द्वारा हमारी पार्टी और एनडीए के बीच भ्रम फैलाने की कई कोशिशें की गई हैं। ये कोशिशें केवल हमारे गठबंधन को कमजोर करने और अपनी डूबती हुई नैया अपने राजनीतिक स्वार्थों को साधने के लिए की जा रही हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारी पार्टी हमेशा से जनता की सेवा और देश के विकास के लिए समर्पित रही है। हम रामविलास पासवान जी की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं, समर्पित हैं। इन दिनों कुछ मीडिया चैनलों और राजनीतिक हलकों में यह चर्चा चल रही है कि हमारी पार्टी के भीतर किसी तरह का विभाजन हो सकता है। मैं यह स्पष्ट करना चाहूंगा, ये सब अफवाहें और भ्रम राष्ट्रीय जनता दल द्वारा जानबूझकर फैलाए जा रहे हैं। उनका मकसद साफ है। वे चाहते हैं कि हमारी पार्टी और एनडीए के बीच अविश्वास का माहौल बने ताकि वे उसका राजनीतिक लाभ उठा सकें, अपनी डूबती हुई नैया को बचा सकें। वे जानते हैं कि अगर एनडीए एकजुट रहता है तो उनकी राजनीति का कोई भविष्य नहीं है। इसी कारण वे इस तरह के भ्रामक बयान देकर हमारी पार्टी को कमजोर करने का प्रयास कर रहे हैं। राजद यह समझ चुका है कि Bihar और देश में उनकी राजनीतिक अब प्रासंगिक नहीं रह गई है और इसीलिए ये इस तरह की अफवाह फैलाकर ध्यान भटकाना चाहते हैं। हमारी पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास राजद की इन चालों को से भली भांति परिचित है और हम इनके बहकावे में आने वाले नहीं हैं। हम राजद की इस चाल को उजागर करते हैं और साफ तौर पर कहना चाहते हैं कि हमारा गठबंधन एनडीए के साथ अटूट है और हम मिलकर देश की प्रगति के लिए काम करते रहेंगे। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास और हमारे नेता श्री चिराग पासवान जी को किसी भी भ्रमित करने वाले बयान से प्रभावित नहीं किया जा सकता है।
हाल ही में एक राजद के नेता द्वारा हमारे नेता श्री चिराग पासवान जी को उनके साथ, राजद के साथ मिलकर एनडीए के खिलाफ खड़े होने का एक सुझाव देना, एक ऑफर देना, इस बात का सबूत है कि राजद हमारे गठबंधन को कमजोर करना चाहता है ताकि वे अपनी खोई हुई राजनीतिक जमीन को वापस पा सकें। वे जानते हैं कि अगर एनडीए एकजुट रहता है तो उनकी राजनीति का कोई भविष्य नहीं है। इसीलिए वे इस तरह की अफवाहें फैलाकर जनता को भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे पूर्ण यकीन है कि Bihar की जनता भी राजद की इस राजनीति को समझ चुकी है। जनता विकास चाहती है, भ्रम नहीं। जनता विकास चाहती है, जंगल राज नहीं। हमारा उद्देश्य केवल और केवल आपके हित में काम करना है। हम विकास और सुशासन के मार्ग पर चलने के लिए प्रतिबद्ध हैं, समर्पित हैं और कोई भी हमें इस रास्ते से भटका नहीं सकता है। हम मीडिया और जनता से अपील करते हैं कि वे राजद की इस चाल को समझें और इन अफवाहों से भ्रमित न हो। हमारा गठबंधन मजबूत है और हम अपने रास्ते पर अडिग हैं। हम सब मिलकर देश और Bihar के विकास के लिए काम करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।